नमस्ते दोस्तों, मीनू की हरी भरी छत पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और आज है 19 जनवरी और 19 जनवरी के दिन अभी भी बहुत सारी सब्जियाँ हैं मेरे छत पर, बट गोभी तो ख़त्म हो गई है छत की, लेकिन फ्रंट से निकल रही है गोभियाँ। यहाँ पर छत पर मैं कुछ harvesting भी करूँगी आज। तो यहाँ देखिए चुकंदर है, तो मैं चुकंदर कुछ हार्वेस्ट देखिए कर रही हूँ। यहाँ देखिए ये चुकंदर है, तो यहाँ से भी harvesting हो रही है और आज थोड़ा चुकंदर यहाँ से निकालूँगी यूज करने के लिए। तो इस तरह से देखिए चुकंदर निकाली और यहाँ पर बहुत सारी सब्जियाँ लगी हुई हैं, टमाटर, धनिया सब अच्छी तरह से ग्रोथ कर रहा है। यहाँ पर देखिए इस समय मौसम बहुत ही ख़राब था, कोहरा और शीतलहर चल रही थी, तो मैं छत पर नहीं आ पा रही थी दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए तीन चार टमाटर एकदम रेड कलर के हो गए थे और मैं दो दिन तक छत पे एकदम आई ही नहीं, इस वजह से देखिए ये तीन चार टमाटर चिड़िया खा गई, लेकिन एक पका हुआ टमाटर मैं हार्वेस्ट करके रखी हूँ उधर। यहाँ पर चलिए दिखाती हूँ मैं आपको। तो यहाँ देखिए एक टमाटर भी हार्वेस्ट आज की हूँ छत से ही। तो आज देखिए दोस्तों ये कैरी बैग में जो मैं धनिया लगाई थी तो वो बहुत ही अच्छी तरह से देखिए एकदम ग्रोथ कर ली है और हार्वेस्ट के लिए एकदम से तैयार है harvesting के लिए ये धनिया का पत्ता। और और ये है free ka grow bag जो कि हमारे और सबके घरों में आता रहता है ये कैरी बैग। तो दोस्तों यदि आपके पास grow bag मार्केट वाले नहीं हैं तो आप घर के ही कैरी बैग में भी आप कोई सब्जियों का बीज या पौधा लगा करके ग्रो कर सकते हैं। इसकी लाइफ ज़्यादा तो नहीं होती, बट एक दो सीजन आप इसमें एक दो सीजन सब्जियाँ लगा करके हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये धनिया मैं कैसी लगाई थी इस कैरी बैग में, ये तो वीडियो पूरा चैनल पर अपलोड है, लेकिन एक व्यूवर्स जब इस धनिया को देखी वो कैरी बैग में, तब उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि मीनू जी एक फुल वीडियो बनाइएगा, तो इस वजह से मुझे थोड़ा सा ये वीडियो छोटा सा बनाना पड़ा। तो ये कैरी बैग है दोस्तों, आप देख सकते हैं। और इस तरह से हमारे घर में बहुत सारे कैरी बैग छोटे बड़े आते हैं, तो आप आवश्यकता अनुसार जो भी कैरी बैग में आप सब्जियों के बीज या पौधा लगाना चाहते हैं, इसमें होल वगैरह बनाने की कोई आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि इस में से पानी जो है एक्स्ट्रा पानी ड्रेन आउट हो जाता है, तो होल नहीं बनाने की आवश्यकता है। आप चाहें तो सिंगल कैरी बैग का भी यूज कर सकते हैं, नहीं तो यदि इसी नाप का एक और कैरी बैग है तो दो कैरी बैग को एक में डाल के आप इसकी थोड़ी सी लाइफ ज़्यादा कर सकते हैं, इसे दो यदि एक में डाल देंगे कैरी बैग तो ये थोड़ा मज़बूत हो जाएगा और थोड़ा ज़्यादा दिन तक चलेगा। तो इस तरह से इस कैरी बैग में मैं डबल कैरी बैग देखिए डाली हूँ और इसमें नीचे वही सूखे पत्ते ज़्यादा से ज़्यादा भरी हूँ और इसमें आप चाहें तो सूखे पत्ते डाल भी सकते हैं, नहीं है आपके पास तो नहीं भी डाल सकते क्योंकि सूखे पत्ते ज़्यादातर हम लोग जो ड्रेनेज होल होता है उसको कवर करने के लिए ही पार्ट में डाला जाता है और नीचे खाद बनने के लिए भी डाला जाता है। तो यदि आपके पास सूखे पत्ते नहीं हैं तो आप सिर्फ़ मिट्टी बनाकर ही आप सब्ज़ी इस grow bag बैग में डाल सकते हैं, कैरी बैग में, और डाल करके आप कोई भी सब्ज़ी का बीज या पौधा लगा करके ग्रो कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये कैरी बैग है और बहुत सारी धनिया यहाँ पर एकदम ग्रीन ग्रीन ऑर्गेनिक धनिया आपको खाने के लिए मिल जाएगा फ्री के कैरी बैग से। तो इस धनिया के पत्ते का मैं हार्वेस्ट भी करने जा रही हूँ, तो अभी मैं हार्वेस्ट करने के बाद दिखाती हूँ आपको। तो देखिए दोस्तों, मैं हार्वेस्ट कर ली धनिया और आधा हार्वेस्ट की हूँ, इतना मिला है और आधा जब भी ज़रूरत होगी तो हार्वेस्ट कर लूँगी। और जब भी पत्तेदार सब्जियों की harvesting आप करें तो दो तीन इंच ऊपर से ही कट करें, मतलब harvesting करें, तभी ये दोबारा से फिर इसमें हरे हरे पत्ते आ जाएँगे और फिर से आपको harvesting मिलेगी। और जब मैं ये पूरा धनिया हार्वेस्ट कर लूँगी तब इसमें कोई भी नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र या कंपोस्ट ऐड कर दूँगी ताकि फिर से मुझे harvesting दोबारा मिले इस धनिया के पत्ते का। तो इस तरह से आपके भी घर में यदि कैरी बैग आता है तो इसका बहुत ही अच्छा उपयोग है दोस्तों। फेंकने से पहले एक बार ज़रूर से garden में अपने यूज कीजिए और इस फ्री के कैरी बैग में सब्जियां लगाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये बहुत ही अच्छा है। और मैं भी गांव से रहती हूँ, मुझे भी मार्केट से grow bag ये सब ख़रीदने का मौका नहीं मिलता या मिल भी नहीं पाता है, तो मैं ये घर के कैरी बैग का ही यूज करती हूँ जो कि बहुत ही आसानी से हमारे घरों में आता है। तो इस तरह से इस कैरी बैग का आप भी यूज ज़रूर से करिएगा garden में।